हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Pharmacy Point चैनल पर आपका स्वागत है आपके चैनल Pharmacy Point में। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि Rajsthan Pharmacy Council में आपको अपना रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो आपको रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट बनने के लिए आपको Rajsthan Pharmacy Council में आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। अगर आप राजस्थान में रहते हैं या फिर अगर आपको अपना राजस्थान में आपको अपना मेडिकल स्टोर या फिर आपका मेडिकल से संबंधित कोई बिजनेस करना है तो आपको वहाँ पर तो आपको वहाँ की फार्मेसी काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें Rajsthan Pharmacy Council का जो पोर्टल बना हुआ है उसे हम ओपन कर लेंगे। तो आपको किसी भी ब्राउज़र में जाकर Rajsthan Pharmacy Council को ओपन कर लेना है। तो इसका यहाँ पर लिंक आ गया Rajasthan pharmacy council dot in, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और एक बार जब आप इस पर क्लिक कर लेंगे तो ये देखिए, ये Rajsthan Pharmacy Council का ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो चुका है। इस पर लिखा हुआ है welcome to Rajasthan pharmacy council. तो आप इसमें देख सकते हैं a statutory body constituted under section 19 of pharmacy act 1948। तो ये आपका Rajsthan Pharmacy Council का पोर्टल बना हुआ है। तो यहाँ पे आप सारी डिटेल्स देख सकते हैं। इसके अलावा इसमें organisation, vision and mission, pharmacist oath, renewal fees calculator और अप्लाई ऑनलाइन। तो यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का एक यहाँ पर आपको स्टेटस दिख जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है अप्लाई ऑनलाइन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। और एक बार जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर आप आका इस पर आपका आ रहा है न्यू रजिस्ट्रेशन। अगर आप वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाने वाले हैं तो आपको इस पर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। और अगर आपका रजिस्ट्रेशन पहले से वहाँ पे है और उसके बाद आपको रिन्यूअल करना है तो आप रिन्यूअल वाले पे क्लिक कर देंगे। इसके अलावा चेंज या रिप्लेस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, इसके अलावा आप इसमें ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं अगर आपका रजिस्ट्रेशन किसी दूसरे स्टेट में है या फिर अगर आप किसी दूसरे स्टेट में अपना रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और अगर आप उसमें कोई एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन ऐड करवाना चाहते हैं तो आप यहाँ से करवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कहीं खो गया है तो आप यहाँ से डुप्लीकेट रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के लिए भी आप ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक कर लेते हैं। तो हमने न्यू रजिस्ट्रेशन पे हमने क्लिक कर दिया है। तो एक बार कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। इस पर लिखा हुआ है pharmacist registration, fill registration form, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। और एक बार जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का फॉर्म ओपन हो जाता है। तो इसमें लिखा है basic information before start filling online registration form, get scan copy of all relevant documents on system. जी हाँ दोस्तों, जो भी आपका मार्कशीट है उसको वो उसकी एक फ़ोटो आपको अपने कंप्यूटर या फिर अपने स्मार्टफोन में उसकी ले लेनी है, उसको आपको सेव कर लेना है, तभी आपका अपलोड होगा। तो इसमें लिखा हुआ है, नेम लिखा हुआ है, तो पहले हम इसमें अपना मिस्टर या मिसेज जो भी आपका जो भी आपका टाइटल है उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आप उसके बाद अपना नेम आप यहाँ पे भर देंगे। इसके अलावा इस पर आपको अपना फादर नेम को भर देना है, इसमें आपको मदर नेम फिल कर देना है। उसके बाद इसमें आप इसमें आपको डेट ऑफ बर्थ भर देनी है। इसके अलावा जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है उसमें आपका हाउस नंबर हो गया, street, area, city, state, district और पिन कोड, ये सब चीज़ें आपको भर देनी है। इसके अलावा जो भी आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है, अगर आपका परमानेंट एड्रेस अलग है उसके बाद कम्युनिकेशन एड्रेस अलग है तो आप इसमें अपना कम्युनिकेशन एड्रेस भर देंगे, या फिर आप यहाँ पर टिक कर देंगे तो जो भी आपका परमानेंट एड्रेस होगा वही आपका इसमें कम्युनिकेशन एड्रेस बन जाएगा। इसके अलावा आपको इसमें डोमिसाइल स्टेट दिखाना है, जैसे अगर आप राजस्थान के हैं तो आप यहाँ से राजस्थान चूज कर लेंगे। और इसके अलावा इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर, फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी ये सब आपको भरनी पड़ेगी। इसके अलावा आपको जेंडर देना पड़ेगा, मेल है फीमेल है। फिर इसमें आपका कास्ट आता है कि आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी है, क्या है। और इसके अलावा आपको रेजिडेंस प्रूफ, जो भी आपका आधार कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, उसको आप भर लेंगे। उसके बाद अगर आप इसमें अपना आधार कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो आप इसमें अपना आधार कार्ड का नंबर भर देंगे। अब इसके बाद आपको अपनी टेंथ क्लास की जो डिटेल्स है उसको देनी होती है, तो आपको इसमें अपने स्कूल का नेम, उसके बाद place, state, district, name of board, board city, roll number और पासिंग ईयर, ये सब चीज़ें आपको इसमें भर देनी है। इसके बाद इसमें आपको अपने क्लास ट्वेल्व का जो भी आपका स्कूल का नेम है, कॉलेज का नेम है, उसको भरना होता है, प्लेस भरना होता है, स्टेट भरना होता है और जो भी आपके सब्जेक्ट थे वो सब इसमें आपको भर देने हैं और आपको ईयर ऑफ पासिंग भर देनी है। अब इसके बाद हम इसमें आते हैं फार्मेसी क्वालिफिकेशन में, तो आपने डी फार्मा किया है, बी फार्मा किया है, ये सब चीज़ें आपको सेलेक्ट कर लेनी है। अगर आपने डी फार्मा किया है तो आप यहाँ से डी फार्मा आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपने उसके बाद आपने किस स्टेट से अपना फार्मेसी किया है, ये सब चीज़ें आप यहाँ से आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। और इसमें आपका प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है, तो जो भी आपका प्रैक्टिकल ट्रेनिंग आप जो भी आपने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग किया है उसका आप यहाँ पे डिटेल्स भर लेंगे। आपने जिस भी हॉस्पिटल से किया है वो सब चीज़ें आप आप यहाँ पे इसमें भर लेंगे। और उसके बाद इसमें आता है एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स। अगर आप जॉब कर रहे हैं या फिर जॉब नहीं कर रहे हैं तो वो वो सब चीज़ें आप यहाँ पर इसमें भर लेंगे और उसके बाद आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरह आपका जो एप्लीकेशन होगा वो आपका सबमिट हो जाएगा। और इसके बाद आप इसका रजिस्ट्रेशन भी, उसका आप स्टेटस चेक कर सकते हैं कि जो भी आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है उसका प्रोसेस कहाँ तक पहुँचा है। तो उसके लिए देखिए इसमें आता है, आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो इसमें आता है चेक एप्लीकेशन स्टेटस। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म नंबर और अपना पासवर्ड डालना होगा। तो उसके बाद आप इस आप यहाँ से लॉगिन हो जाएंगे और अपना एप्लीकेशन स्टेटस आप यहाँ से चेक कर पाएंगे।
तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और यहाँ पर लिखा हुआ है चेक रजिस्ट्रेशन स्टेटस, तो आप यहाँ से भी अपना रजिस्ट्रेशन स्टेटस जो है उसको आप चेक कर सकते हैं। तो इसमें आप इसमें आपको डालना पड़ेगा फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन नंबर और आपको डालना पड़ेगा मोबाइल नंबर, लेकिन ये आपका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन स्टेटस के लिए है। तो दोस्तों आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।